सब्सक्राइब करें अपने इस चैनल को और बेल आइकन को दबा करके नोटिफिकेशन को ऑल पे करें और पाएँ सारे वीडियोस के अपडेट्स को। हेलो माइनर्स, कैसे हैं आप लोग? आपके अपने यूट्यूब चैनल पे आप लोग का फिर से स्वागत है। आशा करता हूँ आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो चलिए आज का जो टेस्ट है वो हम लोग शुरू करते हैं। और शुरू करने से पहले हमेशा की तरह आप अपने साथ एक पेन और एक कॉपी रख लें और उसमें एक से लेकर ट्वेंटी फाइव तक नंबरिंग कर लें। और जो भी क्वेश्चंस आते रहेंगे क्वेश्चन के साथ भी अपना आंसर्स को लिखते जाएंगे। और लास्ट में मैंने सारे क्वेश्चंस का आंसर को दिया है, उनसे आप कंपेयर करेंगे, मिला लेंगे और मिलाने के बाद बताएंगे मुझे कमेंट बॉक्स में कि आपके कितने कितने सही हुए हैं। तो चलिए देखते हैं आज के हमारे वीडियो का पहला जो क्वेश्चन है टेस्ट सीरीज का, access to the mineral deposit is afforded by. Question को पूछने का मतलब है कि मिनरल डिपॉजिट तक पहुंचने के लिए किन आ, कौन से तरह के रास्ते होते हैं प्रयोग किए जाते हैं। तो पहला आपका जो है हॉल रोड, दूसरा बी जो है आपका इंक्लाइन एंड एडिट, सी है पीट एंड साफ्ट, डी है ऑल। तो जो आपका सही उत्तर है आप अपने कॉपी में लिख लें। और जिनको साइलेंटली टेस्ट देना तो प्लीज़ म्यूट कर लें। म्यूट करने के बाद सारे आंसर्स को लिखते जाएंगे और लास्ट में मिला लेंगे और कमेंट बॉक्स में मुझे बताएंगे कि आपके आप मार्क्स कितने आए ट्वेंटी फाइव में। तो चलते हैं अगले प्रश्न की। हमारा जो अगला प्रश्न है, इनमें से कितने कोण या एंगल वाले सिम को स्टीप सिम कहा जाएगा? तो ये जो ऑप्शन है आपका उनमें बताना देख करके कि कितने डिग्री वाले एंगल सिम को हम लोग स्टीप सिम कहेंगे। तो आपके ऑप्शन है A four degree, B eight degree, C twenty one degree, D forty two degree. तो सही उत्तर को अपने कॉपी में लिख लें। तो चलते अगले प्रश्न की ओर। हमारा जो अगला प्रश्न है, डिले डेटोनेटर में लीड वायर से बेस चार्ज तक का सही क्रम क्या होगा? यानी कि lead wire sorry delay detonator में जितने भी पार्ट्स होते हैं आपका, जैसे लीड वायर, फ्यूज है, primary charge, delayed element, base charge, ये सारे जो है इनका सही अरेंजमेंट जो है लीड वायर से बेस चार्ज तक कौन सा है वो आपको बताना है। तो आपके ऑप्शंस ये हैं, इनको देख करके आप अपने कॉपी में सही उत्तर लिख लेंगे। चलते अगले प्रश्न की ओर। हमारा जो अगला प्रश्न है, लिमिटेड स्ट्रेटा और सॉफ्ट कवर के लिए कौन सा ब्लास्टिंग पैटर्न का प्रयोग होता है? मोस्टली जो है आपका सॉफ्ट स्ट्रेटा और जो होता है या फिर सॉफ्ट कवर या फिर स्ट्रेटा जो होता है लेमिनेटेड स्ट्रेटा, उसके लिए कौन सा हम लोग पैटर्न यूज करते हैं ब्लास्टिंग के लिए? तो आपके ऑप्शन है A drag cut, B fan cut, C wedge, D pyramid. तो सही उत्तर को अपने कॉपी में लिख लेंगे। चलते अगले प्रश्न की ओर।
हमारा जो अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा ज्वलनशील गैस नहीं है? तो आपका जो उत्तर है, सॉरी ऑप्शन है A C O, B hydrogen, C H two S, D S O two. तो इनमें से कौन सा जो गैस है ज्वलनशील नहीं है वो आपको बताना है। चलते अगले प्रश्न की ओर। हमारा जो अगला प्रश्न है वो है, कितने वोल्टेज से कम पर मिथेनोमीटर की बैटरी बदल दी जाती है या प्रयोग के लायक नहीं रहती है? यानी पूछने का मतलब है कि मिथेनोमीटर में जो बैटरी लगा होता है उसका वोल्टेज कितना से ड्रॉप होने पे बदल दिया जाता है, ना कि चार्ज किया जाता है। तो आपका जो ऑप्शन है, ए है आपका 2.2 वोल्ट, बी है आपका 2.4 वोल्ट, सी है 3.0 वोल्ट, डी है नन। तो जो आपका सही उत्तर है उसको अपने कॉपी में लिख लेंगे। चलते अगले प्रश्न की ओर। हमारा जो अगला प्रश्न है, M M V fan exhaust type होने पर एयरलॉक कहाँ पर प्रयोग होता है? यानी कि मैन मैकेनिकल वेंटिलेटर अगर एग्जॉस्ट टाइप होता है तो एयरलॉक कहाँ लगाएंगे? तो आपके ऑप्शन है ए you see shaft में, बी डी सी शाफ्ट में, C any one, D none. तो यही जो आपका सही उत्तर है अपने कॉपी में लिख लेंगे। तो चलते अगले प्रश्न की ओर। हमारा जो अगला प्रश्न है, कितने से कम ओ टू प्रतिशत होने पर फायर डैम एक्सप्लोजन नहीं होता है? तो आपका जो सही ऑप्शन है वो है ए टेन प्रतिशत, B twelve percent, C fifteen percent, D seventeen percent. तो जो सही उत्तर है अपने कॉपी में लिख लेंगे। चलते अगले प्रश्न। हमारा जो अगला प्रश्न है, खान में निम्न में से किस किस का एक्सप्लोजन हो सकता है? यानी खान में जो है इन तीनों में से, जैसे पहला आपका जो फायर डैम, दूसरा जो आपका कोल्ड डस्ट, तीसरा जो है वाटर गैस, इन तीनों में किसका किसका एक्सप्लोजन खान में होने की आशंका होती है वो आपको बताना है। तो आपके ऑप्शन से ए एक और दो, बी है सिर्फ एक, सी आपका दो और तीन, डी है ऑल। तो इन सारे में जो सही उत्तर है वो आपको बताना है। तो चलते हैं अगले प्रश्न। हमारा जो अगला प्रश्न है, एक मिली सेकेंड में कितना, कितने सेकेंड के बराबर होता है? तो आपके ऑप्शन है A one by ten, B one by hundred second, C one by thousand second, D one by ten thousand second. तो ये क्वेश्चन बहुत ही आसान है, ये आप लोग ऐसे ही बता सकते हो। तो इसको भी लिख लेंगे अपना आंसर जो है कॉपी में। चलते अगले प्रश्न की ओर। हमारा जो अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा फेरस मेटल नहीं है? तो आपके जो ऑप्शन है A cast iron, B rough iron, C steel, D aluminium, E C and D both. तो इन दोनों में, इनमें जो सही उत्तर है अपने कॉपी में लिख लेंगे। हमारा जो अगला प्रश्न है, इनमें से कौन से टरबाइन पंप का भाग नहीं है? ये थोड़ा सा मैकेनिकल से बेसिस पे क्वेश्चन है, थोड़ा सा टफ क्वेश्चन, तो थोड़ा ध्यान से इसको देख लेंगे, इंपॉर्टेंट टाइप्स है। तो आपका जो क्वेश्चन का ऑप्शन है वो है A impeller, B volute casing, C suction pipe, D rubber starter. तो इनमें जो सही उत्तर है आपको जो लगता है वो लिख लेंगे और लास्ट में आंसर्स में मिलाएंगे।
तो चलते अगले हमारा जो अगला प्रश्न है वो है एसी क्या है, यानी कि दिए हुए फिगर में जो आपका फॉल्ट का जो एक डायग्राम दिख रहा है उसमें एसी का क्या नाम है वो आपको बताना है। तो आपके ऑप्शन है A throw, B heave, C fold plane, D want. तो जो सही उत्तर है वो आप अपने कॉपी में लिख लें। चलते अगले प्रश्न की ओर। हमारा जो अगला प्रश्न है वो है एपेरेंट डीप ट्रू डीप से हमेशा खालिस्तान होता है, यानी कि जो खालिस्तान में आपको भरना है आपके ऑप्शन से ए कम होता है, बी ज़्यादा होता है, सी कम या ज़्यादा दोनों हो सकता है, डी नन। तो जो सही उत्तर है वो आपको बताना है। तो चलते अगले प्रश्न की ओर। हमारा जो अगला प्रश्न है, जहां सरफेस हार्ड कवर से 7.5 से अधिक परंतु 15 मीटर से कम हो तो कितने किसके अनुमति से डेवलपमेंट किया जाएगा। ये बहुत ही मतलब ये रेगुलेशन पे बेस्ड क्वेश्चन है। तो आपका जो आंसर ऑप्शन है वो है A D M, B C G central government, C D D M S, D D G M S. तो जो सही उत्तर है अपने कॉपी में लिख लें और लास्ट में मिलाएंगे हम लोग। तो चलते अगले प्रश्न की ओर। हमारा जो अगला प्रश्न है वो है प्रोटेक्शन पिलर क्यों बनाते हैं। तो प्रोटेक्शन पिलर क्यों बनाते हैं, तो आपके ऑप्शन से ए शाफ्ट के सपोर्ट के लिए, बी चाल के सपोर्ट के लिए, सी सरफेस की सुरक्षा के लिए, डी कोल, कोल की नापी के लिए। तो आपके जो सही उत्तर है अपने कॉपी में लिख लें। चलते अगले प्रश्न। हमारा जो अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा कन्वेंशन सपोर्ट नहीं है। मतलब क्वेश्चन पूछने के बाद कन्वेंशनल सपोर्ट जो है इनमें से कौन सा नहीं है वो आपको बताना है। तो टाइप्स ऑफ सपोर्ट में मैंने आपको डिफरेंट टाइप्स ऑफ सपोर्ट के बारे में बताया था और कन्वेंशनल सपोर्ट उनमें से एक है। और जिन्होंने अभी इस वीडियो को अभी तक नहीं देखा तो प्लीज़ देख लें, आपको ये क्वेश्चन सॉल्व करने में आसान हो जाएगा। तो आपका जो ऑप्शन है इसमें ए कॉग, बी खूंटा, C roof bolt, D none. तो आपके जो सही उत्तर है आप अपनी कॉपी में लिख लें। तो चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा जो अगला प्रश्न है, पे लोडर का प्रयोग किया जाता है ए कोयला लोड करने के लिए, बी ओबी काटने के लिए, सी कोयला या ओबी दोनों काटने के लिए, डी इनमें से कोई नहीं। तो आपका जो सही उत्तर है वो आप लिख लें। चलते अगले प्रश्न की ओर। हमारा जो अगला प्रश्न है वो है पाउडर फैक्टर किन चीज़ों पर निर्भर करता है। एक हार्डनेस, दो सीम थिकनेस, तीन क्लीवेज, फोर डेटोनेटर। और आपके ऑप्शन से A one and two, B one two and three, C one two and four, D all. तो जो आपका सही उत्तर है वो आप टिक आउट कर लें। चलते अगले प्रश्न की ओर। हमारा जो अगला प्रश्न है, एक्टिव फायर वाले क्षेत्र में ब्लास्टिंग होने होल की स्टेमिंग की जाती है।
ऑप्शन ए एक एक करके, बी सभी होल चार्ज करने के बाद, सी सुविधा के अनुसार। तो आपके जो सही उत्तर है वो आपको अपने कॉपी में लिख लें। चलते अगले प्रश्न की ओर। हमारा जो अगला प्रश्न है, रूफ बोल्ट के साथ प्रयोग किए जाते हैं A W strap, B dome bearing plate, C conical sheet, D A N B, E all. तो आपके जो सही उत्तर है अपने कॉपी में लिख लें। चलते हैं प्रश्न की ओर। हमारा जो अगला प्रश्न है वो है डिग्री थ्री में सॉलिड ब्लास्टिंग में कम से कम कितना हवा पहुंचना चाहिए या भेजा जाता है। ये आपका सर्कुलर का क्वेश्चन है और इम्पोर्टेंट टाइप क्वेश्चन है। तो आपके ऑप्शन जो है ए दो सौ चौरासी metre cube per minute, B तीन सौ मीटर क्यूब पर मिनट, सी छः सौ मीटर क्यूब पर मिनट तो और डी नन। तो जो आपके सही उत्तर है और लिख लेंगे। और ध्यान रखिए ये डिग्री थ्री की बात हुई है, कंफ्यूज ना होइएगा। वन और टू और थ्री डिग्री का जो आपका जो प्रोविजंस है उनको आप याद कर लेंगे, ठीक है। तो चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा जो अगला प्रश्न है वो है, जब बैरोमीटर का पारा तेजी से गिरता है यह क्या दर्शाता है? तो आपका जो सही उत्तर ऑप्शन है वो ए गोफ की गैस आयतन में फैल रही है, बी गोफ की गैस आयतन में आकर साफ हो रही है, सी आयतन का हवा हवा में जा रही है, डी नन। तो आपका जो सही उत्तर है अपने कॉपी में लिख लें। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा जो अगला प्रश्न है वो एक न्यूमेरिकल टाइप से, इसको सॉल्व करने में थोड़ा समय लगेगा तो इसको आराम से बना करके तब आंसर्स करें। क्वेश्चन ट्वेंटी फोर जो है, तीन मीटर ऊंचे व पाँच मीटर चौड़े शून्य में एनीमोमीटर दो मिनट में नब्बे मीटर रीडिंग दर्शाती है और हवा की मात्रा उस शून्य में क्या होगी यदि एनीमोमीटर के संशोधन तालिका में सुधार अंक तीन है। तो इसको अच्छी तरह से सॉल्व कर लें और जिनको सॉल्व करने में दिक्कत हो रही है तो स्किप कर लें। और हमारा जो न्यूमेरिकल वाला सेक्शन है उसमें मैंने इसको सॉल्व करके दिखाया है और उसका भी डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है, तो उसको आप देख लें और उसको देखने के बाद समझ के फिर से बनाएं। और ये जो ऑप्शन है इसमें जो हो सही वो उत्तर लिख लें और फिर उसको मिला लें। तो चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। हमारा जो अगला प्रश्न है question twenty four offset plan related है। तो ऑफसेट प्लान जो बनता है वो किससे रिलेटेड है? ए अंडरग्राउंड डेवलपमेंट से, बी ओसी वर्किंग से, सी अंडरग्राउंड डिपिलरिंग से, डी नन। तो आपके जो सही उत्तर है वो अपने कॉपी में लिख लें और उसको फिर मिला देंगे अभी। तो चलते हैं आगे। तो आज के हमारे सीरीज का जो आंसर की है वो यही है। इसको अपने अपने कॉपी में जो आंसर्स लिखा उससे मिला लें और जितने भी नंबर आते हैं आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मुझे बताएं। और जो भी आपको लगता है कि क्वेश्चन में कुछ भी डाउट्स है या फिर कुछ कमी रह गई है, कोई गलती है, तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताएं और इसका भरपूर फ़ायदा उठाएं। तो चल आज के लिए इतना ही इस वीडियो में। Thank you, have a nice day.